Dear students, आज की lecture के अंदर हम करेंगे, जो आपका linear algebra का math है, final year का, तो इसका हम first, second chapter कर रहे थी, ठीक है, तो first exercise तो मैंने करवा दी थी, आज हम second exercise को करेंगे, second exercise के अंदर क्या है, second exercise के अंदर है कि linear span क्या होता है, ठीक है, तो linear span मैंने linear combination के बारे में आपको बता दिया था, linear independent और linear dependent के बारे में बता दिया था, ठीक है, तो आज हम करेंगे linear span क्या होता है, तो linear span के अंदर हम क्या लेके चलते हैं, ठीक है, तो देखो, मैंसुब से पहले उसकी definition आपको बता देता हूँ, कि मान लेजिए, कि हमारे पास अगर linear span, ठीक है, linear span क्या होता है, तो linear span के अंदर क्या VN तक ठीक है, तो हमारे पास S set होता है, जो इस पर में दिया होता है, to B A non-empty set बोल सकते हैं, इसको non-empty subset ठीक है, ये, देखो अमारे पास एक set लेके चलना होता है, जो V1, V2, V3, upto V N थी होता है, ये non-empty set subset होता है, और और ए वेक्टर स्पेस, जो वेक्टर स्पेस का अम V F safety note कर सकते हैं vector space को ठीक है vector field भी बोल सकते हैं इसको then the set of the set of all linear combination the set of all linear combination of finite set of finite set of elements elements of S is called linear span span of S let S कोई भी हम set मानके तरते हैं ठीक है यह non-empty subset होता है वारे पास vector field का या vector space का then the set of all linear combination यानि कि जितनी भी हमारे पास linear combination मैंने आपको linear combination के बारे बता है कि linear combination होता है ठीक है आज के lecture में भी मैं थोड़ा सा इसको बता देता हूं कि linear combination होता क्या है ठीक है तो पहले definition को देख लेते हैं कि जितने भी linear combination होंगे finite set of elements S is called linear span उसको हम linear span बोलते हैं ठीक है तो linear combination देखो मैं आपको बता देता हूं LC linear combination को LC से भी denote कर सकते हैं जैसे हमारे पास कोई vector field देगा यानि कि हमारे पास इस तरह कोई देवगा कोई तो माली जीए वी नाम से भी हम denote कर सकते हैं is equal to v1 plus v2 plus a v1 plus b v2 plus c v3 ठीक है इस पॉर्म में हम लेके चलेंगे जितने क्योशन होंगे हमारे पास जैसे अगर इसके उपर क्योशन देखना है तो मैं आपको वीडियो के नीचे लिंक प्रोवाइड कर देता हूं ठीक है तो उसमें से आप linear combination को देख ले ना linear combination का में लिखते हैं ठीक है और यहां से ए बी स्री की वैल्लू हो फाइंड करते हैं इसको कैसे करते हैं Ancient लिए इसको डिनोट कैसे करते हैं जैसे हम या तो LS से भी नोट कर सकते हैं इसको ठीक है या फिर इसको मैं इस ब्रैकेट के अंदर यानिकि एस इस तरह भी देनोट कर सकते हैं अगर कोई linear span को हमें लिखना है तो हम इसको इस पर लिखेंगे कि हमारे पास V1, V2, V3 यह क्या है हमारे पास VN तक एक linear span है ठीक है अब इसको हम प्रूफ कहीं से करेंगे कि linear span के अंदर है या नहीं है तो उसके लिए दो मैं क्यूस्टन है क्या उत अगर जंघ हूँ माली जी आपके पास हम इसके देरखला है आपके मैत के अंदर से लिए के चलेंगे तो देखो कि माली जी आपके पास यह दे रहा है किस्टन 100 शो डेट ता सेट ओफ शो करके दिखाना में सेट अमारे पास दे रहा है 100 010 001 ठीक है विच विच इस दा सबसेट ओफ V R3 span of the entire vector V ठीक है यानि कि हमें ये परूफ करके दिखाना है कि linear span जो होगा या इसे भी नोट कर सकते हो वो V का होगा ठीक है तो यह हमें शो करके दिखाना है इसके लिए हम क्या करेंगे जैसे linear combination के अंदर हम लिखते थे तो इसको भी मैं linear combination के अंदर ही लिखूंगा ठीक है linear combination को हम जैसे यहाँ माली जी है हमारे पास एक V vector मानके चलते थे हम ठीक है तो मैं कोई V vector मानके चलता हूँ let V be the vector माली जीए आपके पास है X Y Z ठीक है X Y Z A B C कुछ भी मान सकते हो आप तो इसको देखो अगर मैं इसी के अंदर लिखना तो V is equal to इसको मैं V1 मालेता हूँ इसको V2 मालेंगे इसको V3 मालेंगे ठीक है तो A V1 पलस से B V2 पलस से C V3 ठीक है अगर तीन दे रखे हैं तो हम तीन दों लिख लेंगे अगर 4 दे रखे हों दे तो D V4 भी लिख देते हैं ठीक है तो V तो हमारे पास सम्मान के चले हैं ये तो X Y Z is equal to A आपके पास कोई constant लेके चलना है V1 आपके पास ये vector दे रख्या है 1 0 0 ठीक है पलस B आपके पास कोई constant है और V2 एक्टर आपके पास ये है 0 1 0 ठीक है पलस C आपके पास कोई constant है और ये vector आपके पास 001 ठीक है अब अंदर multiply करेंगे तो X Y Z is equal to A 0 0 जाएगा ये ठीक है पलस B की अंदर multiply करेंगे तो 005 0 जाएगा ये तिनों को एड़ करेंगे तो ठीक है और इसको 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 एड़ करेंगे तो यहाँ पर बी आ जाएगा इसको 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 एड़ करेंगे तो यहाँ पर सी आ जाएगा ठीक है तो आवगर हम फ़र्ष्ट को फ़र्ष्ट के एको लखेंगे तो X is equal to या A is equal to X आजाएगा हमारे पास B is equal to Y आजाएगा आपके पास तो B is equal to Y और C is equal to Z आजाएगा यानि कि देखो X, Y, Z की value हमारे पास यहाँ पर कुछ ने कुछ मिल रही है कि sorry A, B, C की value आपके पास कुछ ने कुछ मिल रही है अगर A, B, C की value अगर आपके पास कुछ मिलती है तो क्या मिली है आपके पास X, Y, Z मिली है यानी कि X, Y, Z क्या था हमारे पास V था यानी कि अगर मैं इसको लिखूंगा यानी कि linear span को लिखेंगे तो वाफिस हमारे पास X, Y, Z यानी कि V आजाएगा तो हम इसको बॉल सकते हैं कि linear span जो होगा, वो किसके equal होगा, V के equal होगा, यही हमेशो करके दिखाना था, देखो linear span होता क्या है, कि अगर हमारे पास यहाँ से ABC की value अगर हम निगा लें, ABC की अगर value आपके पास आ जाती है, तो वो linear span के अंदर होता है, अगर ABC की value आपके पास आती तो वो linear span के अंदर नहीं होता ठीक है तो यही बात इसमें main important है कि अगर कोई भी वेल्व हमारे पास दे रख्या है तो हम उसको linear combination के अंदर लिख लेंगे जैसे linear combination के अंदर लिखते थे question को ठीक है तो linear combination के अंदर लिखने के बाद अगर ABC की वेल्व अगर आपको मिल जाती है तो linear span है और अगर ABC की वेल्व आपके पास नहीं मिलती तो linear span के अंदर नहीं है ठीक है clear है अब देखो और कि उससे लेके चलता हूँ जैसे आपके exercise के अंदर दे रखे हैं तो उनको भी शो करके देखेंगे कि वो linear span के अंदर है या नहीं है ठीक है तो question है आपका यह दे रख्या है कि which of the following vectors in आपके पास यह दे रख्या है यानि कि S को यह linear span आपको दे रख्या है और गोल के राख्या इस इसके अंदर ये दे रख्या है को यहां पर दे रख्या है वेक्ट्री वर्न तूवन तो वन टूवह ठीक है यॉ वीवन हो जाए गापका और in one 1-1 छीक है और थार्ड आपके पास दे रहा है 4, 5, 5, 6 तो 4, 5, 4, 5, 6 और ये ये मैं कि बताना है कि linear span है या नहीं है ठीक है और इसके आपके पास ये भी दे रहा है vector दे रहा है 2-1 और 9-8 ये आपके पास दे रहा है तो देखो इसको हम करेंगе यह तो आपके पास V vector हो जाएगा इसको मैं V1 मानके चलता हूँ इसको V2 मानके चलता हूँ और इसको V3 मानके चलता हूँ ठीक है यहां से मैं इसको linear combination की तरह लिख लेंगे तो V is equal to A V1 plus B V2 plus C V3 ठीक है V आपके पास है 2 minus का 1 और minus का 8 A की value आप A तो constant है इसकी value आपके पास है 1 2 1 plus B as this C की value यहाँ पर V2 की value है 1 1 minus का 1 और plus C as this यहाँ पर value रखेंगे 4 5 minus का 2 ठीक है अब A की अंदर multiply कर देते हैं तो 2 minus का 1 minus का 8 is equal to A 2 A और A आजाएगा plus B as this sorry B की अंदर multiply करेंगे तो B B और minus का B आजाएगा plus C की अंदर multiply करेंगे तो 4 C 5 C minus का 2 C आजाएगा ठीक है अब इनको add करेंगे तो first में first वड़े add करेंगे तो इसको तो MST लिख लेंगे 2 minus का 1 और minus का 8 is equal to यहाँ पर आपके पास आजाएगा A plus B plus 4 C आजाएगा अब इसको इसको add करेंगे तो 2 A plus 5 C plus sorry B यहाँ पर भी आएगा ठीक है B plus 5 C आजाएगा ठीक है और इसको इसको add करेंगे तो A minus B minus 2 C आजाएगा ठीक है अब मैं first को first के equal रख देता हूँ तो A plus B plus 4 C is equal to 2 आजाएगा और यहाँ से इसको इसके equal रखेंगे तो 2 A plus B plus 5 C आजाएगा is equal to minus का 1 और A minus B minus 2 C is equal to minus 8 के equal रखेंगे ठीक है अब यहाँ से तीन equation आपके पास तीनों equation में से हम क्या करेंगे A, B, C की value find करेंगे अगर आपके पास A, B, C की value आजाती है तो linear span के अंदर है अगर नहीं आती तो linear span के अंदर नहीं है अब यह तीन equation आगी आपकी आँसे इसको मैं first माल लेता हूँ यह आपके पास second हो जाएगी यह आपके पास third equation हो जाएगी ठीक है अब first second third को अगर मैं solve करूँ हो यहां से तो मैं second और third को लेता हूँ तो second और third को solve करेंगे तो 2 A plus B plus का 5 C is equal to minus का 1 ठीक है यहां से B को cancel करतेंगे तो 3 A plus 3 C is equal to minus 9 3 से इसको divide करेंगे तो A plus C is equal to minus का 3 इसको fourth equation माल लेते हैं ठीक है अब first और second को solve करेंगे तो A plus B plus 4 C is equal to 2 अब यहां से यह minus का यह भी minus का यह भी minus का यह भी minus का B तो हमारे पास cancel हो जाएगा तो यह A बज़ जाएगा यहां पर plus का C बज़ जाएगा is equal to minus का 3 आजएगा A plus C is equal to minus का 3 यहां पर भी क्या है A plus C is equal to minus का 3 है अगर मैं दोनों को solve करूँ है तो क्या आपके पास A और C की value निकलाएगी यहां से तो A और C की value तो हमारे पास यहां से नहीं निकलेगी ठीक है यानि कि 0-0 आएगी तो A और C की value हम नहीं निकाल सकते तो इसका क्या है कि यह linear span के अंदर नहीं है ठीक है कलियर है अगर हमारे पास यहां से A B C की value आ जाती तो हम क्या बोलते इसको linear span के अंदर था यह अब जो है यानि कि इसको हम लिख सकते थे फिर जो यह अमारे पास 2 2 minus का 1 और minus का 8 जो है यह हमारे पास दे रख्या था यह इसके अंदर यह यानि कि belong कर जाता अब यह जो है belong नहीं करेगा कि इसके अंदर 1 2 1 और 1 1 minus का 1 और 4 5 और minus का 2 ठीक है अब यह इसके अंदर belong नहीं करेगा ठीक है कलियर है linear span समझ में आया क्या है क्या करना हमें तो मैं एक और लेता हूँ जैसे इसके ऊपर So, इसको साफ कर देते हैं तो एक और लते लेते हैं इसका आपके exercise में से ही इक क्युस्चन और लेते हैं जो lin단 के इन्दर भी है और नहीं भी है ऐसा क्युक्चन लेकर चलेंगे कि कि show that three seven belonging to three seven belong करता है यानि कि three seven जो है यह belong करता है किसके अंदर belong करता है यह आपके पास दे रख्या है one two zero one one two or zero one ठीक है इसके अंदर belong करता है यह तो डस्यूत ब्लाइख करता है इसके अंदर बिलोंग नहीं करता है यह एक तो देखो थरी इन जो है इसके अंदर तो बिलोंग करता और इसके अंदर बिलोंग नहीं करता यह हमें शो करके दिखाना है तो वहीं आम इसको V Vector माल के चलेंगे इसको V1 इसको V2 ठीक है linear combination के अंदर लिखेंगे इसको तो linear combination के अंदर हम कैसे लिखते है V is equal to A V1 plus B V2 ठीक है अब यहाँ से यह तो 37 है आपके पास is equal to A आपके पास Haydice और V1 की value है 1 और 2 पलस B की value आपके पास B City और V2 की value है 0 और 1 एक अंदर multiply करेंगे तो 37 is equal to A और 2 A और जाएगा आपके पास यह पलस B के अंदर multiply करेंगे तो 0 और B भी आ जाएगा अब दोनों को एड़ करेंगे तो 37 तो आपके पास sds a को इसके अंदर एड़ करेंगे तो a आ जाएगा इसको इसके अंदर एड़ करेंगे तो 2 a पलस का भी आ जाएगा ठीक है अब मैं फर्स्ट को फर्स्ट के इक्वल रख लेता हूं तो a is equal to 3 और second को second के equal रखेंगे तो 2 a पलस b is equal to 7 a की value 3 है इसके अंदर put करेंगे तो यह 6 हो जाएगा पलस b is equal to 7 और b की value 1 आ जाएगे हमारे पास तो देखो अब a और b की value तो इसके अंदर आ रही है तो इसका मतलब यह linear span है यानि कि belong करेगा इसके अंदर तो हम इसको लिख सकते हैं कि 370 है यह बिलोंग करेगा किसके अंदर one two or zero one के अंदर ठीक है तो इसके अंदर तो बिलोंग करता है अगर मैं यही क्यूस्टन इसी के ऊपर लेके चलूं कि करीड़न भिलों सभिवां इसके अंदर तो इसको भी मैं वीवान मान के चलता ह्यक् grammar यह W 2 हो जाएगा आपके पास वीन हो जाएगा आपके पास ये ढी compress ग्यात धिक है A के अंदर multiply करेंगे तो 3 7 is equal to A और 2 A आ जाएगा plus B के अंदर multiply करेंगे तो यह आपके पास 2 B और 4 B आ जाएगा ठीक है तो 3 7 तो आपके पास S G is equal to इसको इसके अंदर add करेंगे तो A plus का 2 B हो जाएगा और इसको इसके अंदर add करेंगे तो 2 A plus का 4 B आ जाएगा अब first को first के equal रखेंगे तो a plus 2 b is equal to 3 और यहाँ पर आपके पास आजाएगा 2 a plus का 4 b is equal to 7 ठीक है अब यहाँ से तो यह इसको मैं अगर 2 से divide करता हूँ तो a plus 2 b is equal to 7 by 2 आजाएगा अब देखो अब a plus 2 b 3 के equal है a plus 2 b 7 by 2 के equal अगर दोनों को solve करेंगे तो यहाँ से दोनों solve नहीं होगे यानि कि a और b की value आपके पास 0 हो जाएगी तो इस तरह अगर हमारे पास यह आजाएगा तो a और b की value हम नहीं निकाल सकते जब a और b की value नहीं निकलेगी तो क्या हो जाएगा यह इसके अंदर belong नहीं करेगा यानि की linear span के अंदर नहीं होगा ठीक है clear है तो मैंने आपको इसकी definition यह उताई थी की linear combination के अंदर अगर जब भी हम किसी subset को लिखेंगे और उसको वहां से अगर हम linear combination के अंदर लिखने के बाद अगर वहां से हम value निकाल लेते हैं तो इसका मतलब वह linear span के अंदर अगर value नहीं निकलेगी तो इसका मतलब वह linear span के अंदर नहीं है ठीक है clear है तो यह था linear span का आपके पास topic ठीक है